तो मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल Perfume Guru पर। आज का वीडियो बहुत ही खास है दोस्तों। मुझे लगता है ये एक ऐसे फूड आइटम पर बेस्ड है आज का इत्र जो हम रिव्यू करने वाले हैं, जिसे इंडिया में शायद फेवरेट नॉनवेज डिश माना जाता होगा। वेजिटेरियंस भी खाते हैं, ऐसी बात नहीं है, अलग-अलग तरीके के इसके बहुत सारे वर्जन्स हैं। पुराने क्लासिक ट्रेडिशनल वर्जन्स हैं, नए मॉडर्न वर्जन्स हैं, सोफिस्टिकेटेड क्विजीन्स में, इंटरनेशनल क्विजीन्स में भी आप इसके कुछ अलग कॉन्टेम्प्रेरी वर्जन्स देखेंगे। बात इसमें जो खास है वो है कि ये इंडियन मसालों से बनता है, इंडियन स्पाइसेस जो पूरे विश्व में फेमस हैं, अलग-अलग स्पाइसेस, और इन स्पाइसेस से हमारे ट्रेडिशनल इत्र मेकर्स इत्र भी निकालते हैं, खुशबू भी निकालते हैं जो हमारी खुशबुओं में इस्तेमाल होता है। तो आज का जो हमारा perfume है दोस्तों, वो भी कुछ ऐसे ही एक ज़बरदस्त फूड डिश से इंस्पायर्ड है। और एक मज़ेदार बात बता दूं कि ये जो इत्र है ये बस लगाने के लिए नहीं बल्कि खाने के भी काम आ सकता है, तो आप इसे खा भी सकते हैं अगर आप चाहें। चलिए, तो ये संजय बाबू हैं हमारे फैमिली शेफ़, मेरे साथ ही बड़े हुए हैं, अभी बना रहे हैं ज़बरदस्त Biryani और अपने स्टाइल में बना रहे हैं। तो संजय बाबू क्या ये अभी कर रहे हैं इसमें?
जी हम तो मटन लाए हैं तो उसको धोए हैं, धोला के बाद में दही डाले हैं और आद आदि लहसुन का पेस्ट डाले हैं। उसके बाद में धनिया मसाला डाले हैं, मीट मसाला डाले हैं, गरम मसाला डाले हैं, जीरा डाले हैं, सब कुछ डाल के मेलट करके, दही डाल के मेलट करके धर दिए फ्रिज में। एक घंटा के बाद फिर हम उसको फ़ोरन में डाले हैं लाल मिर्चा, एक लहसुन और थोड़ा जीरा उसमें डाल दिए हैं। डालने के बाद में दो घंटा हुआ है सिझाने के बाद। सिझाने के बाद फिर अलग उतार के रख दिए। रखने के बाद में फिर हम क्या किए जे चावल बनाए। चावल बनाने के बाद में मटन अलग रख दिए, उसमें चा, चावल बिछाए पहले, उसके बाद जी जी अलग अलग बनाए हैं।
चावल मटन अलग बनाया दोनों, और अभी इसमें क्या किए हैं?
इसमें हम किए हैं जे चावल बिछाए हैं, उसके बाद मटन बिछाए हैं, उसमें बाद प्याज बिछाए हैं और मिर्चा बिछाए हैं।
अब कितना टाइम लगेगा तैयार होने में?
ये अब अब तो तैयार हो गया है, आधा घंटा दस मिनट लगेगा उसमें, मतलब भाप देने के लिए दस मिनट तैयार हो जाएगा।
चलिए, बहुत बढ़िया।
जी thank you sir.
तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल Perfume Guru पर। बहुत ही मज़ेदार कॉन्सेप्ट है इस इत्र का। ये एक नेचुरल perfume है जो आप खा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं, दोनों चीज़ें यहाँ पर संभव हैं, दोनों चीज़ें पॉसिबल हैं। और वो इसलिए क्योंकि इसमें नेचुरल इत्र, नेचुरल एसेंशियल ऑयल्स का इस्तेमाल किया गया है, नेचुरल मटेरियल्स, स्पाइसेस वगैरह से बनाए हुए अर्क यानी कि इत्र का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए आप इसे खा सकते हैं। ये है Neesh कंपनी का। Neesh अपनी एक इंडियन कंपनी है जो perfume बनाती है और ख़ास तौर पर आजकल इत्र भी बहुत अच्छे अच्छे बनाने लगी है। जो एक ट्रेडिशन है हमारा उसको ये लोग फॉलो करते हैं, तो मुझे ये बात बहुत ही अच्छी लगती है। इन्होंने एक बहुत ही अनयूजुअल कॉन्सेप्ट इस बार निकाला है जो है Biryani, और ये चीज़ मुझे बहुत प्यारी लगी क्योंकि मुझे Biryani बहुत पसंद है। And I am pretty sure कि जो भी हमारे फूड लवर्स हैं यहाँ पर, आप वेजिटेरियन हैं, नॉन वेजिटेरियन हैं, एगिटेरियन हैं, कोई भी टेरियन है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको कभी ना कभी Biryani खाने का मौका ज़रूर मिला होगा, जब ज़रूर अवसर मिला होगा और आपने देखा होगा कि Biryani पॉपुलर क्यों है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, जो पुलाव का कॉन्सेप्ट है, हमारे यहाँ चावल के ऊपर स्पाइसेस एक से एक बढ़िया, लौंग, इलायची, दालचीनी जिसे सिनेमन भी कहते हैं इंग्लिश में, जावित्री जिसे स्टार अनीस कहते हैं, नटमेग, जायफल जिसे कहते हैं, तो ये सारे स्पाइसेस जो हैं दोस्तों सजा दिए जाते हैं। केसर का पानी ऊपर से छोड़ा जाता है, थोड़ा सा दूध भी इस्तेमाल होता है खाने में, गुलाब जल, केवड़े का जल, और अगर आप देखें तो कभी-कभी कुछ खास खुशबुएं अलग सी भी इसमें ऐड की जाती हैं आपके खाने में। तो ये खाने को एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है, एक मिक्सचर देता है फ्रेगरेंसेस का, खुशबुओं का, एक रेनबो ऑफ खुशबू देता है जो हमारे Indian food को इतना स्पेशल बनाता है और इतना लजीज बनाता है। हमारे खाने में बहुत सारे स्पाइसेस पड़ते हैं, ये हमारे देश की खासियत है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि स्पाइसेस का जो ये कनेक्शन है दोस्तों, भारत का, इंडिया का बहुत पुराना है, ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। ट्रेड रूट्स जितनी भी थी, जो भी एसेंशियल आइटम्स होते थे, उसमें स्पाइसेस एक इंडिया की बहुत इंपॉर्टेंट होती थी और धीरे धीरे करके उसने हमारी इंडियन सोसाइटी को शेप किया। इसलिए खाना वगैरह जो भी स्पाइसेस से जुड़ी हुई चीज़ें हैं दोस्तों, वो हमारे दिल से जुड़ी हुई है, हमारी आत्मा से जुड़ी हुई है, हमारी इंडियननेस है और हमें स्पेशल एक बनाती है। आ, कह लीजिए ह्यूमन स्पीशीज़ के अंदर एक ऐसी सब स्पीशी है हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी और इंडियन जो भी कह लीजिए। तो ये सारे स्पाइसेस जो हैं दोस्तों, इनका कुछ ना कुछ खाने में इम्पोर्टेंस है। बस फ्रेगरेंस देने के लिए नहीं, बस खुशबू देने के लिए नहीं, बल्कि एक मेडिसिनल क्वालिटी देने के लिए भी। जैसे आप एक सिंपल आदि आदि के अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं। खस का भी इस्तेमाल होता है खाने में, आपको विश्वास नहीं होगा, नल्ली निहारी जो ट्रेडिशनल अपने लखनवी स्टाइल में बनती है उसमें बहुत इस्तेमाल होता है, रोज़ पेटल्स वगैरह, बहुत मज़ेदार मज़ेदार चीज़ें हैं दोस्तों। संदल का पानी यूज़ होता है, संदल का तेल यूज़ होता है, तो यार बहुत ही मज़ेदार है अपना देश, मुझे यही सबसे अच्छा लगता है। सदर्न स्टेट्स में चले जाइए, वहाँ की Biryani खा लीजिए, आंध्रा चले जाइए, वहाँ का आंध्रा स्टाइल चिली चिकन खा लीजिए। हर डिफरेंट स्पाइस, हर डिफरेंट खाने का एक अपना मज़ा है। लेकिन जब कोई बंदा या कोई परफ्यूमर डिसाइड करता है कि भाई मैं इस खुशबू को अब perfume में कन्वर्ट करूंगा, मैं एक ऐसा perfume बनाऊंगा जिसमें Biryani की खुशबू आएगी, तो ये तो बड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट है यार। अब आप इसे लगाएं, खाएं या जो करें, लेकिन अगर ये इत्र आपको सक्सेसफुली एक बढ़िया पॉपुलर डिश जहां पर इतने बढ़िया बढ़िया स्पाइसेस की खुशबू को कैप्चर करता है, वो इत्र अगर आपको कोई बना कर देता तो मुझे लगता है कि ये तो मार्वल है अपने आप में। और अगर वो एक्चुअली उसको कैप्चर कर पाता, एक तो हो गया कि भाई हमने क्लेम कर लिया कि this smells like biryani, this smells like gulab jamun, this smells like masala Indian tea. तो ये जो दोस्तों कलिनरी आइटम्स हैं, इन्होंने बहुत इंस्पायर किया है फ्रेगरेंसेस को भी। और ये जो फ्रेगरेंसेस का ग्रुप है वो एक्चुअली फ्रेंच परफ्यूमरी में gourmand फ्रेगरेंसेस के नाम से जाना जाता है। बट जो हमारे फ्रेंच या कह लीजिए इन जनरल जो यूरोपियन परफ्यूमर्स हैं, उनके पास लिमिटेड स्पाइसेस है। India is the land of spices you can say from time immemorial. तो यहाँ पर जो स्पाइसेस जितनी वैरायटी के मिलते हैं बाकी जगह नहीं मिलते। और ये आपको पूरे नॉर्थ से साउथ, वेस्ट से ईस्ट आपको ये पूरा कनेक्शन मिल जाएगा। हर स्टेट की खासियत है, एक से एक ला, लाजवाब डिश बनाने वाले लोग हैं दोस्तों, अपने स्टाइल में हर चीज़ का वेरिएशन है। तो दोस्तों उनके पास लिमिटेड चीज़ें हैं, तो वो gourmand क्या बनाते हैं, थोड़ा सा सैफरन डाल लिया, थोड़ा सा कुछ वनीला डाल लिया, तो एक gourmand फ्रेग्रेंस हो गया। तो आप पॉपुलर फ्रेग्रेंसेस भी देखिए तो वो gourmand के नाम से बिकते हैं। बट हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ों में सेंट्स का इन्फ्लुएंस है, खुशबुओं का इन्फ्लुएंस है। तो ये इत्र जो है एक ट्रिब्यूट है Biryani को। Biryani आप विश्वास नहीं करेंगे दोस्तों, ये एग्जैक्टली Biryani के जैसा स्मेल कर, करता है। जो भी आप स्पाइसेस अभी मैंने ना, जिनके भी नाम लिए, और चावल की खुशबू, यार चावल की खुशबू कोई कैसे डाल सकता है फ्रेग्रेंस में? मुझे लगता है कि वहाँ पर जो चावल के अंदर स्टार्च होता है, जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, उनकी एक सौंधी सी खुशबू होती है, वो यहाँ पर इन्होंने सक्सेसफुली कैप्चर की। और ये पहली बार नहीं हुआ है। क्रीड जो एक बहुत ही पॉपुलर perfume मेकर हैं, जिन्होंने एवेंटस बनाया क्रीड का, उनका एक बहुत ही प्यारा फ्रेग्रेंस है प्योर वाइट कलोन है मेरे पास, उसमें भी राइस का नोट इस्तेमाल किया गया था। I think two two thousand ten में वो फ्रेग्रेंस वो भी निकली थी, और तब से लेकर आज तक I think that is the only fragrance which actually smells like basmati rice अपने टॉप नोट्स में। बताइए क्या मज़ेदार चीज़ है। यहाँ पर थ्रू एंड थ्रू आपको चावल की खुशबू आएगी, पुलाव की खुशबू आएगी, जिसे बाकी दुनिया भी पिलाफ के नाम से जानती है, पिलाव के नाम से जानती है। तो ये एक चीज़ बहुत कॉमन है यार, ये सारे खुशबू जो है वो इंसान को कनेक्ट करता है, दिलों को जोड़ता है। खुशबुओं का काम ही यही है, खाने का काम ही यही है दोस्तों। एक कल्चर का हमारे बहुत ही खूबसूरत चीज़ है खाना, व्यंजन हमारे जो हैं जो हमें जोड़ते हैं, यही सबसे अच्छी चीज़ लगती है मुझे। तो इस इत्र में दोस्तों सबसे ज़्यादा जो खुशबू आ रही है वो ब्लैक पेपर, लौंग, कार्डमम, स्टार अनीस जिसे जावित्री कहते हैं, बहुत ही प्यारी खुशबू होती है उसकी। जायफल की झांस मुझे यहाँ पर मिल रही है। इसमें वो जो चावल का जो सौंधापन है, जो गीले चावल का सौंधापन है, वो मिलता है। ये बहुत ही आश्चर्यजनक नोट, माड़ जिसे कहते हैं हम, जो चावल से पानी अलग किया जाता है दोस्तों, वो एग्जैक्टली खुशबू स्टार्चेस की यहाँ पर आ रही है। It is mind blowing, मेरा तो दिमाग हिल गया, ये कैसे पॉसिबल है यार बनाना।
वो टिपिकल जो ऑल्फैक्टरी जो टेक्सचर होता है पुलाव का, वो यहाँ पर मिल रहा है आपको। अलग अलग स्पाइसेस मिल रहे हैं यार, दिस इज़ अमेजिंग. और मैंने अपने फैमिली में कल रात को ही पैकेज आया है, ये सरप्राइज पैकेज था। मैंने अपने फैमिली मेम्बर्स को भी सबको सुंघाया, सबको टेस्ट कराया, वो लोग भी हैरान थे। इनफैक्ट मेरी तीन साल की बेटी है, वो बोलती है कि पापा ये नूडल्स के जैसा स्मेल कर रहा है, जस्ट इमेजिन। तो वो कनेक्शन उसने कर लिया स्टार्च के साथ, सो अमेजिंग। सो ये कमाल की चीज़ है दोस्तों। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आपके जो भी पुराने पॉपुलर perfumes या नए हमारे जो भी मॉडर्न इत्र आज भी बनते हैं, नेचुरल फ्रेगरेंसेस की बात कर रहा हूँ, वो उनमें दोस्तों इन सारे मसालों का इस्तेमाल होता है। तो जब आप ये फ्रेगरेंस लगाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप Biryani की तरह स्मेल करोगे और अजीब सा स्मेल करोगे। You smell like a bouquet of spices, बहुत ही अमेजिंग खुशबू। और, और any time you are out of India, maybe N R Is, आप बाहर काम करते हैं, माँ की याद आ रही है, घर की याद आ रही है, देश की याद आ रही है, यार थोड़ा सा ये perfume लगा लो and you will be back in India, I promise you. मैं हैरान हूँ। और जब आप इस फ्रेगरेंस को टेस्ट करेंगे आप भी ये बात बोलेंगे, this is a hundred percent exact actual representation of Indian pulao या Indian biryani, जो कह लीजिए इसको। This is extraordinary work from Neesh. और ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। हाँ, कुछ लोग कह सकते हैं, क्रिटिसिज्म इस चीज़ का कर सकते हैं कि यार Biryani की खुशबू क्यों लगाएं। तो दोस्तों ये एक आर्ट है। अगर आप परफ्यूमरी को बस दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए लगाते हैं, जिस तरीके से आप देखते होंगे बाकी यूट्यूब चैनल्स पे, all they do is focus about compliments, all they do is focus about pleasing others, social aspects, this that. अरे वो ज़रूरी है अपनी जगह यार, लेकिन खुशबू को अगर एक साइंस की तरह देखें, आप विज्ञान की तरह देखें, आर्ट की तरह देखें, तो आप समझेंगे कि इसकी बारीकियों में जो मज़ा है इसे एक्सप्लोर करने का, वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। Specially if you are born, if you are lucky to be born in a land like India. अगर इस जगह पे आपने जन्म लिया, आप कहीं के भी हों, कोई भी जाति धर्म के हों, अगर आपने इस ज़मीन पर, इस देश में जन्म लिया है, तो आपके पास इतनी सारी चीज़ें एक्सप्लोर करने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ इतने डिफरेंट कल्चर्स हैं, इतने डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, हर पचास किलोमीटर पर यार नई भाषा मिल जाती है, हर सौ किलोमीटर पर कल्चर चेंज, ड्रेस चेंज, सब कुछ तौर तरीका चेंज। तो वहाँ पर रहकर अगर आप इन सब चीज़ों को एक्सप्लोर नहीं कर रहे हैं तो मुझे ये लगता है you are missing out on a lot of things. आप खाने के ऊपर हज़ार चैनल्स देखेंगे इंडिया में, मीडिया वाले देखेंगे, हमेशा न्यूज़ चैनल्स भी खाने पे फोकस, इस पे फोकस, बट जो उसकी बारीकियां हैं, आई थिंक एक ही चैनल है पूरे इंडिया में, एपिक एच डी, जो आ, हमारे इंडियन एसेंसेस को, कल्चर्स को बहुत खूबसूरती से कैप्चर करती है। लेकिन वो इतना ज़्यादा सीरियस है कि लोगों को आदत ही नहीं है अब सिंपल चीज़ों के चक्कर में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो मतलब वास्तविकता से हमें जोड़ती हैं, धरातल से हमें जोड़ती हैं, वो सारी चीज़ें गायब होती जा रही है। But this itr takes you right into the heart of Indian culture, of human culture rather. Indian culture छोड़ दीजिए, ह्यूमन कल्चर, क्योंकि सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग कल्चर्स की वजह से, अलग अलग फॉरेन इन्वेडर्स वगैरह जो भी आए, जो भी कल्चर्स यहाँ पर रहीं पनपी, उनके उनके इन्फ्लुएंस से ये सारी चीज़ें हमारे पास है और ये हमारे ये हमारे लिए आज के ज़माने में आप कह लीजिए हमारी स्ट्रेंथ है, हमारी वीकनेस नहीं है। And this is exactly that. इसलिए मैं बहुत खुश हुआ। अगर आप साइंस के तौर पर भी लें, आर्ट के भी तौर पर लें, तो this is a brilliant achievement and I congratulate team Neesh for giving me something so exciting जिसने मेरा संडे बना दिया। इनफैक्ट मैं इतना खुश हुआ इस इत्र को लगाकर लोगों के रिएक्शन देखकर कि आज मेरे घर पर भी बिरयानी बनी है, टिपिकल बिहारी स्टाइल में हमारे यहाँ बनती है और ये home made organic sort of thing है। ये आपको टिपिकल मार्केट वाले बिरयानी की खुशबू नहीं देगी या टेक्सचर नहीं देगा। घर पर बना हुआ आपको मैं दिखाता हूँ कैसे बनता है। अगर आप बस इसे एक्सपीरियंस करते हैं, अपने दोस्तों तक ये मैसेज पहुँचाइए, अपने दोस्तों को दिखाइए कि एक हमारी इंडियन कंपनी है जिसने बिरयानी की स्मेल को कैप्चर किया है। तो this is amazing, I think they have done a great great job. और ये बाकी लोगों को भी पता चलना चाहिए दोस्तों कि हमारे परफ्यूमर्स इस तरीके के काम कर रहे हैं। मुझे नहीं पता किस परफ्यूमर ने किया है, जिसने भी किया है, या हो सकता है पहले से मार्केट में हो, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था। ये बहुत ही लाजवाब चीज़ है दोस्तों। आप मुझे बताइए आज का एपिसोड कैसा लगा और आज संडे स्पेशल आपके घर में खाना क्या बन रहा है। मैं नीचे आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगा। चलिए फिर मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो रिव्यू के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।